आज की सिगनेचर रेसिपी जो आपको दिखाने जा रही हूं उसका नाम है भरवा मिर्ची ग्रेवी यह बहुत ही टेस्टी है नान पराथे कुल्चे रोटी के साथ बहुत ही यमी और टेस्टी होता है यह यह ग्रेवी एक बार जरूर ट्राय करके देखिए अगर मेरा चैनल मेरी रेसिपी आपको पसंद आ रही हो तो पलीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और पास में ही जो बेल का बटन है उसको प्रस कीजिए ताकि मेरे लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट्स आपको मिल जाए तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं य या इसको आप भरवा मिर्ची ग्रेवी भी बोल सकते हो इट इस वेरी गुट कॉम्पलिमेंट विट कुल्चा नान रोटी पराठा किसी के भी साथ इखा सकते हो आप बहुत ही टेस्टी रेसिपी है तो लेट स्टार्ट यहाँ पे यह जो मिर्चिया जो मिर्ची बजी की मिर पीनट्स याने मूंग फली ओ को मैंने रोस्ट करके लिया है और बाद में उसका मैंने पाउडर किया है पाउडर नहीं किया तो भी चलेगा क्योंकि यह सब आइटम्स हम मिक्सर ग्राइंजर में डाल रहे है मेरे पास पाउडर ती इसलिए मैंने पाउडर ही दिखाया लेसुन की कुछ कलिया विचार 5-6 और यह है जिंजर का पेस्ट जो किया है मैंने विच फोर्थ टीस्पून और यह हरा कटा धनिया यह सब हम अभी एक निक्सर ग्राइंडर में डाल के उसमें डालेंगे कुछ मसाले अभी इसमें डालेंगे ग्राउनट पाउडर जब भी आप इमली डालो तो ध्यान रखिए कि इमली के बीज ना होने पाए इसमें नहीं तो हमारा ग्राइंडर खराब हो सकता है बाद में कोकनेट पाउडर फॉलोड पाई जिंजर और गार्लिक और लास्ट को हरा धनिया सॉल्ट अकॉर्डिंग टेस्ट काला मसाला अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मुझे बोल दीजिया I will explain you नहीं तो आप गरब मसाला डाल सकते हो दनिये जीरे का पाउडर 1 टीस्पून काला मसाला 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर 1 टीस्पून तॉमरिक पाउडर थोड़ा और इस सब को ग्राइंड करके लेना है अभी In the form of course powder See friends मसाला अभी निकाल लिया है ग्राइंडर से ये ऐसा होना चाहिए दरदरा होना चाहिए मसाला अभी इस मसाले को ऐसे इन मिर्चियों में स्टफ कर देंगे अच्छी तरह से यह एक बहुत ही टेस्टी रसिपी है बहुत याने सो मिर्चियों को ऐसे भर दिया है हमने मसाले के साथ अभी इसको हम देंगे तड़का कुकर में कुकर में डालेंगे अभी एक वन फॉर्थ कप और पीरा वन टीस्पूर लिंग राई प्रटर हो रही है उसमें डालेंगे ऑँमें उसपे दालेंगे कॉनियं के यह उनियं को साभेंगे वन मिनित के लिए उस मैं डालेंगे कमाचर एक हब इसमें बैंगा भर तो अब हमारे भरवा मिर्चिया साथी डालेंगे पच्चा हुआ जो मसाला था वो और फोड़ा पानी मिक्सर में जो मसाला लगा हुआ था तिनारों को वो पानी पानी तो लगेगा क्योंकि हम सीटी बेने वाले हैं कुकर को एक पाच स्टेबल स्पून पानी डालेंगे अभी कुकर को ढखके दो से तीन सीटीया दे देंगे उपर से आप फिर से थोड़ा सा नमक और रचली पाउडर डालना चाहो तो डाल सकते हुआ अभी से स्मेल की उपना सूपर हा रहा है फ्रेंस बहुत ही अच्छा रहा है बर्वा मिर्चिया बनके रडी है और अभी प्लेटिंग भी करके दिखाईये मैंने सो लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब इफ यू लाइक मैं चैनल बाबाई टेक केर